झारखंड में लाल आतंक कहे जाने वाले नक्सलियों का आतंक अब कम हुआ है, जिसका असर पलामू, हजारीबाग, चतरा, लोहरदगा, गढ़वा समेत इन इलाकों में जो नक्सलियों का मांद कहा जाता था, उन इलाकों में प्रभाव कम हुआ है। लेकिन सुरक्षा बलों ने एक बड़ा अलर्ट जारी किया है। इस अलर्ट के मुताबिक अगर हम गौर करें तो नेशनल न्यूज़ पोर्टल ने एक रिपोर्ट जारी की है, जिस रिपोर्ट में स्पष्ट तौर पे कहा गया है कि नक्सलियों में सबसे बड़ा संगठन भाकपा माओवादी और तृतीय प्रस्तुत सम्मेलन कमेटी टीएसपीसी दोनों संगठनों में साठगांठ बनी है, दोनों एक हो गए हैं। एक होने का इलाका अगर की हम बात करें तो वो पलामू, चतरा और गया का संगठ एक इलाका है, सीमावर्ती इलाका है कह सकते हैं, जिन इलाकों में वो दोनों एक साथ कैंप कर रहे हैं। गौर करने वाली बात है कि 2004 में भाकपा माओवादियों को कमजोर करने के लिए दो गुट बने थे और उस दो गुट में एक गुट ने टीएसपीसी यानी कि तृतीय प्रस्तुत सम्मेलन कमेटी के तौर पे संगठनिक कार्य शुरू किया था, जिसके बाद से लगातार एक दूसरे पर हमलावर भी थे। हालांकि 2016 के बाद से अब तक कोई भी हमला एक दूसरे पर खूनी संघर्ष का खबरें नहीं आई है। लेकिन 2011 में जहां 11 माओवादियों को लकड़बंधा में टीएसपीसी नक्सली संगठन ने मार गिराया था, वहीं 2013 में विश्रामपुर के कौड़िया में 15 टीएसपीसी सदस्यों को माओवादियों ने मारा था, जिसके बाद से अब तक हमेशा लगातार दोनों के बीच खूनी संघर्ष जारी था, लेकिन अब उस पर विराम लग गया है। अब जो खबर है इसका असर लकड़बंधा और बूढ़ा पहाड़ कॉरिडोर भी प्रभावित हुआ है। तत्काल अगर ताज़ा अपडेट की माने तो बड़े माओवादी कमांडर भी इसी रास्ते से जो छकरबंदा का जो कॉरिडोर है उसी रास्ते से बूढ़ा पहाड़ की ओर कूच किए हैं। एक न्यूज पोर्टल के रिपोर्ट के मुताबिक अगर हम गौर करें तो टीएसपीसी और माओवादियों के बीच जो साठ गांठ हुई है, इसके पीछे भी अपने कम होते प्रभाव को बड़ा बल मिला है। कम होते प्रभाव यानी कि उनकी सक्रियता और उनके ऊपर लगातार चल रही पुलिसिया दबिश कहीं ना कहीं उनके लिए मुश्किल खड़ा कर रही थी, जिसके बाद से माओवादी और टीएसपीसी के बीच साठगांठ हुई है और एक दूसरे के साथ आने से उनका कहीं ना कहीं असर पड़ेगा, जिसके असर दिखने भी लगे हैं। हालांकि पलामू, चतरा, हजारीबाग इन इलाकों में, सीमावर्ती इलाकों में टीएसपीसी का अपना बड़ा प्रभाव रहा है। कहा जा सकता है कि पलामू और चतरा के लग तकरीबन 60 फीसदी हिस्से में टीएसपीसी का बड़ा प्रभाव रहा है। आने वाले वक्त में जिस तरह से सुरक्षा एजेंसियों ने अलर्ट जारी किया है, देखना होगा कि नक्सली किस रूप में अब सामने आते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ टीएसपीसी और माओवादी जो दो बड़े खूंखार नक्सली संगठन है, इनका साथ आना क्या गुल खिलाता है।
Capital News के लिए एपी लकी, मेदिनी नगर।